प्यार से दरा ताके यह जो हमारे लिए देख रहे हैं इन्हें प्रोपर जाए को पर करें मैं फ्लोर पर कर रहा हूं जानी के फर्च पर कर रहा हूं यह ना समय ना फॉंसी वाला पटा ठीक हो गया ना अम इसमें आपको डिफरेंट बैडियेशन करके दिखाने लगे हैं करके दिखाएं कि आप फटेक उपर क्या करने जा रहे हैं कि आप बाडी बिल्डर बांचुके हैं और आप जारिश ही कर सकते हैं कि माशाला बैक दे सकते हैं यह कोई आम बैक नहीं है 200 लड़कों में से सिरफ एक लड़का ही ऐसी बैक बना सकता है लेकिन 253000 पिछली वीडि रह सकते हैं लेकिन बोड़ी ड्वैलप नहीं कर पाएंगे लगा के दिखाएं इसकी एमिद बताएं ने बैक डबल बाइसाब करके दिखाएं इधर रिख रहे हों कि माशाला तुरस आगया जो बस अलहम्दुलिल्लाह आप दे सकते हैं पूरी बैक उपर से लेके नीचे तक है आल इस रेड़ी गाइस रेड़ी फोर लॉंपिया नैच्रल कॉंपिटिशन अगस्ट फोर और अगस्ट शिक्स इंशालाव विद कम इन कॉंपिटिशन गाइस ओके असलामलीकूम एब्रीवन इमीद करते हैं तुमाम देखने वाले खैडियत होंगे समर सीजन का लास पार्ट जो आपके साथ शेयर किया हमने पार्ट सैवन जिसमें एक तग्राब अर्कॉट जो आप पार्टू में आपको दिखाया गया और उसमें नहीं आ सके जो लड़के मजूद है तो मैंने पार्ट सैवन समर सीजन में आपको दिखा दिखा दिखाया आपको और पर अपको पसांद आए आज पार्ट एड़ आपके शेर करने जा रहे हैं समर सेजन का और कॉम्पटिशन में सिर्फ दो माह और दाज दिन रहे चुके हैं और बैक जो है ना चेंजित रहें अपने वर्क आड में चले आए आज का जो बैक वर्क आट आट करने जा रहे हैं जा रहे हैं बैक वर्क आट आपको और हैड ग्रिप करके दिखाया था जब आम कोमपूरी शंग की त्यारी कर रहे थे पिछले साल अब अंडर एंड करेंगे अंदर से घ्रीव मैं पूर जाने डों नीचे पैरों तक यहां फास। इससे आपका जो इन इनर पार्ट आप श्रया था थे चाल मुझे तरह कवर हो जाएगा निचे जाने डों आपका जो पूट होगा बाना फुट के सेंटर पर आपने बर्बर को लेकर जाना और पूरा अपने लोर वैली पे इसको लो करना जान दो निचे हैं सुट पर फुट पर लोकर ओं फोल्ड करो सोदेर ओके चौड़ साबस अब शाइब तक शाइब ता शाइकंड साइड सेट वेट इंक्रीज करके आ बस यासे हैं हम चार है इस दफारा कॉंपेटिश्म ने बैक में जो कमी पेशी राएगी यह अच्छी तरह पूरी हो जाए बार बार कह रहा हूं फूट के फैंडर पर आपने बार बार को लेकिए आना फैंडर पर ज्यादा बैंटर नहीं होगो सीधा नीचे जाने दो जाना फूट के फैंडर पर लिए बैली पर लोग करना है शाबश कर आप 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 आटोमेटिक के मारे काम हो जाएंगे वेट ज्यादा है फुरा मूब पर शाबश लास्ट वन फोल्ट रा करना थोड़ दिखाओ यहां पर करेंगे बैक जो अंडर एंट ग्रीप का मकसद यह थ जो हमने किया था ओवर एड ग्रीप वह हमारा यह वारा पोश्चन बहुत टीक था कॉंपटिशन में लेकिन इस पोश्चन में थोड़ी कमी बेची थी इसलिए आप अपना बैंट ओवर होगा है जी गाइस अंडर हैंड बैंट ओवर रो करने के बाद आपको मुकमल काज क यह आपने कैसे को कवर करना सेकिंड मोस्ट एफीक्विक्र करने जा रहे हैं खर्द में सिटक बैग मशिन करने जा रहे हैं फिर मसीन के निहीं ही मेश्च पॉर दोब मशीन के साथ अपना बैक मसल में जा रहे हैं लगाएं सब्सक्राइब करेंगे अराम से स्लोवे में एक तो मशीन से यह होता है आप मुकमल अपना मसल अच्छी तरह टार्गर कर लेते हैं जो रिक्वाइर्मेंट होती है मसल की वह अच्छी तरह अज़स्ट हो जाती है करेंगे और जब क्लोस करेंगे थोड़ा सा होल्ड करके लगाएंगे बहुत अला कि स्लोवे में ओके जी गाईज अब मैंने सेंब्सक्राइब से गजारिश किया कि यह बनायन उतार के आपको दिखा सकें अपना सिर्टी टैग मशीन की एमियत तो लगाएं जरा सेंब्सक्र बाइब से करेंगे दुएंगल बने हैं में के एक कि अंदर से और एक वाइज ग्रीप और फिट्र फापी जो आंडर एंट ग्रीप मैंने आपको करके दिखाए हैं थी बैंट ऑफर हो में वह मुझत मसल्बर का मढम दो देए अब सिट इन कर रहे हैं वाइड ग्रिप कर र को अब घृ को अब से बाद आपको नाम भी बताता हूं साथ-साथ-साथ-स. कोई भी भी नहीं बताएगा कि यह आज़त नाप. आप टार्ड मॉस्ट ट्ट अब अब स्वेयर कहा है, अब हम क्रोस रो जारे हैं क्रोस रो यानि कि क्रॉस्वर की मशीन पे क्रॉसरो करने जा रहे हैं Two Arm के साथ क्रॉसरो करेंगे सीरिट केबल हो करते थे आज हम कर रहे हैं पट्टा नीचे साट किया हुआ तू आम क्रोस रो रैपिटेशन 15 से 12 तू आम का मतलब होता है दोनों आतर से ग्रीप का रहे हैं अब बेंड़ो जाएं ओके वेरी गूड शाबाश यह चीज़ मुवपर ठाएं तो रहा है यह चीज़ बहुत आला वेरी गूड आरा मजा शाबाश पहले अच्छा ओपर आते वह ऐसे जब आगे जाना है फिर किसको ऐसे स्टेच करना है ऐसे जब आगे जाएंगे तो फिर ऐसे स्टेच करेंगे शाबश अब आगे जाना आगे अब सीथी आज रखो सीथी जाते बैंड पर करना बैंड को ओके लास्वन आगे देखा गाइस जैसे करके दिखाया है वैसे ही आपने इसको करना यह नहीं आप अफिशेंसी इसमें एड करना चुरू करतें जी गाईस लास्ट करने जा रहे हैं तुवाम प्रोश रोका और हुसैन बाई जुबारा से आपके लिए सिर्फ यह कर रहे हैं तारके आप आपको प्रोफर गाइडनर्स मिल सके हमारी वीडियो से किस तरह आपनी अपने बैक को डिवैलफ करना है लगाएं सब्सक्रास लोवे से लगा के दिखाएंगे और वेट इंग्रीज किया इसमें सब्सक्राइब पूरा हमारा अच्छी तरह लैर्स टार्गट हो रहा है ले लेकिन मेन फोकल हमारा लैर्स की दरफ है ये शाबाज बहुत आला आगे स्लोवे में जब सी ते जो हो आगे बहले ये जीज बहुत आला लास्ट वन ओल्ड जब हम करते हैं न तो उसके बैनिफिट आप देश सकते हैं ओके साबच देशना को तो तुम आम प्रोसर हो का मकसद यह लैर्स यह लार्स के साथ थो आइस पॉस्चन को टार्गट दिया है तो हम ग्रोसर हो रहे हैं इस पॉस्चन को लेकिन में मखसद इस एक्टेश का क्या था हमारा लैर्स और आप देख सकते हैं आपके सामने एलेज़ इससाने, जी गाईज अपना वर्काउट हतम करेंगे, और लास्ट में हम आपकर्षाइब करने जा रहे हैं, वो सुपर सैट करने जा रहे हैं, फिनिछर जो कहते हैं ना वर्काउट पुल्डाउन भीहाइंद दनेक्ट और सिरा थोड़ इसी यह लाइनी चेश को ठीक हो गया और इसके बाद हम जो दस राप प्लिट करने के बाद फॉरन सेकिंड स्टेप की तरफ चलेंगे कि साबस वेरी गूट यह से आपका प्रोपर जो है ना अपर बैक से लेके इनर बैक तक दोनों टर्गेट हो जाएता है लोएर नी टर्गेट होगा आपने पॉल डाउन की तरफ आ जाना दुबारा से और उस पे आप सिराटा स्लीवर करेंगे लेकिन इसकी बुजिशन देखनी आपने तो इस यह बेहने हां ठीक हो गया और इसमें भी आपने आपना आलदा वे अप करेंगे और आलदा वे डाउन अपने लोएर बैली के प पशुआ है ना और आप सिरफ लें अपने कंप्लीट करने के बाद आपने इदर आना है और पर पहले होगा बहुत शुआ उपर जरा सीधी रहो आपने आज जैदा आगे नहीं जुकना आपने बस यह चीज़ ऑके बहुत आला यह पर्ट पोजिशन के ताथ हाथ आपके प कि बहुत आला लास्ट वन थोड़े होल्ट करना नीचे अब देहना है यह जीज ओके बहुत आला इन्हें अब लेट प्रेट का पॉल मार के दिखाओ फीच के ज़रा कि यह जीज यह क्यों दिखाथा हूं सेट के बाद आपको आपको बताता हूं कि और बैक कि किस अंगर की और आपका लेट स्प्रेट का पॉस्ट की तर्गड की यह इसलिए आपको तके आपको मुश्पील ना ओटेनिंग करते वे इसलिए पौफर गड़ किया जाता आपको जी गाइस उम्हीद करते हैं मोस्ट अफेक्टिव साजरा बैगवार गौट उसे अन भाई ने करके दिखाया और समाम भाईयों के लिए शूड़ से लेके अब तक उस अन भाई ने आपको कम्प्लीट गाड़ किया अपनी बोडी आपको साथ शेर करते रहें कोई भी ऐसे न हमारा जो में मकसद है अन्प्या नेच्टर कॉंपेटिशन में अछे रिजल्ट आ सके लेकिन हमारा दूआ करें और मारी जो टंक या थो थोड़ी सी बेटर हो बड़ी आपको देख रहे होंगे के यार सेम बाई मानी बाई के बाद च्छे महीने से लगे हमें हैं लेकिन के अच्छी बढ़कर तो कर रहे हैं मतलब अच्छी हैं ज्यादा बितर नहीं हो पारी उसकी क्या वज़ा हम चैरी कर रहे हैं आप किसी भी मसल को स्लो एंड स्टडी के साथ ही अच्छा कर सकते हैं तीक है ना जो मैडिसन वाला लगा होगा वह आपको पी में ने में उसके लड़का होगा उसको टाइम लगेगा आपने सिक्सक बनाने भी चांगों को बाकी मसल को भी ग्रोव करने में यह बाद यह आप किसी भी लड़के को पचान सकते हैं कि वह अगर जल्दी त्यार हुआ है तो किस वज़े से वह त्यार हुआ है तो सैन भाई इस लिए थोरा सा लेकिन मानी पीटरंस चैनल का फिर नाच्रल बोड़ने रहा है लोग मने या ना मने लेकिन मानी पीटरंस नाच्रल बोडी बिल्डिंग को परमोड करेगा इंशाला आपकी दुआउ से इंशाला, इमित करता हूँ आज की वीडियो और हमारा समर सिजन का पार्ट आपको पसंद आया हुगा, इसी तरह हैंगी सैंब भाई की वीडियो को सब्सक्राइब, फॉलो और लाइक और शेयर करते रहें, और दौा भी करते रहें सैंब भाई के लिए, आपके लिए टाइम निकालते हैं, वीडियो में आते हैं, सिर्फ आप लोगों भी स्पोर्ड के लिए आते हैं और आपको गाइड भी करते हैं, मिलते हैं पार्ट नाइन में, अपना भी खाड़ रखें और अपनी सैंबली का भी, बाई बाई अब्सक्राइब, अगया भी करते हैं, तो षाओें। झालते हैं